अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ बहुत ही स्पेशल हलवे की recipe. Welcome back to your own channel cook with gulnoor which is specially made for cooking lovers. आजकल संतरों का सीजन चल रहा है, बहुत ही सस्ते से मार्केट में संतरे आ रहे हैं, तो ले आइए और बनाइए ये मजेदार सा हलवा जो बिना मावा खोया के बनेगा, बिना मिल्क पाउडर और कंडेंस मिल्क के, ना ही यहाँ पर चाशनी बनानी है आपने, और बहुत ही इंस्टेंटली, बहुत जल्दी, कम खर्च में, कम लागत में और बहुत ही कम टाइम में बहुत ही टेस्टी, बिल्कुल मार्केट जैसा आपका हलवा बनकर तैयार हो जाएगा। ये बिल्कुल स्मूदी क्रिस्टल जैसा आपको देखने में लग रहा है, इसका टेस्ट बिल्कुल जेली जैसा आपको लगने वाला है। तो जेली वाली जो टॉफी आती है इसकी तरह इसका टेस्ट लगता है, ऑरेंज जेली की तरह। और जो bombay karachi halwa अगर आपने कभी खाया होगा तो ये बिल्कुल उसकी तरह लगता है, बल्कि उससे कहीं ज़्यादा इसका टेस्ट अच्छा होता है। तो बहुत ही आसानी के साथ आप इसको घर पर बना सकते हैं और बहुत ही कम टाइम में बनकर तैयार होता है और टेस्ट इसका बिल्कुल अमेजिंग सा होता है। तो इस हलवे को बच्चे, बड़े, बूढ़े सभी बहुत आसानी से खा सकते हैं। तो बच्चों को तो खास तौर से बहुत ही पसंद आने वाला है ये हलवा, और वो भी बहुत ही कम सामान के साथ आप इसे घर पर बहुत ही आसानी के साथ जल्दी से बनाकर तैयार कर सकते हैं। तो चलिए देख लेते हैं इसे किस तरीके से बनाना है। तो सबसे पहले इस हलवे को बनाने के लिए मैंने यहाँ पर लिया है ऑरेंज जूस। तो यहाँ पर 2 Cup मैंने ऑरेंज जूस लिया है। वेट में अगर इसको मेजर करें तो ये साढ़े चार सौ एम एल के करीब है। तो आप सिंपली जूसर से भी इसको निकाल कर तैयार कर सकते हैं, या फिर आप इसको ब्लेंडर में ब्लेंड कर लें और उसके बाद छलनी से छान कर भी इसको तैयार कर सकते हैं। तो यहाँ पर इसको साइड में रख देंगे। अब एक यहाँ पर हम ले लेंगे पैन और उसमें डालेंगे आधा कप कॉर्नफ्लोर। तो वेट में अगर इसको देखें तो ये 50 ग्राम के करीब है। तो यहाँ पर आपने कोई चाशनी नहीं बनानी है, ना ही कोई ज़्यादा मेहनत करनी है। बस यहाँ पर आधा कप कॉर्नफ्लोर डाला है मैंने और अब इसमें डाल देंगे जो ऑरेंज जूस हमने लिया था। तो आप घर का कोई भी कटोरी या कप सेट कर लीजिए, उसी से ही सारा मेजरमेंट आप ले सकते हैं। तो जिस कटोरी या कप से आप लेंगे आधा कप कॉर्नफ्लोर, उसी से आप 2 कप ऑरेंज जूस ले लीजिएगा। तो अब इसमें यहाँ पर मीठा फ्लेवर देने के लिए हमने इसमें ऐड कर लेना है शुगर। तो यहाँ पर शक्कर मैंने ली है 1 Cup. अगर इसे वेट में मेजर करें तो ये 225 ग्राम के करीब है। तो यहाँ पर इसे डाल देंगे और यहाँ पर अब इसको हम अच्छे से विस्कर से विस्क कर लेंगे ताकि ये सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो जाएं और कोई भी लम्स ना फॉर्म होने पाए। तो यहाँ पर इसको अच्छे से मिलाना बहुत ज़रूरी है। अगर इसमें गुठलियाँ रह जाएंगी तो ये हलवा आपका बहुत ही क्रिस्टलाइज अच्छा सा नहीं बनेगा, स्मूथ। तो यहाँ पर इनको अच्छे से हम मिक्स कर देंगे। तो इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करना बहुत ज़रूरी है ताकि कोई लंप ना बनने पाए इसमें। तो बिल्कुल भी गुठलियाँ नहीं रहनी चाहिए। इस तरीके से चम्मच से मैंने इसको चला लिया है। तो बहुत ही टेस्टी हलवा बनकर तैयार होता है बिना चाशनी के। आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। अब हम इसको रख देंगे गैस पर और इसमें डालेंगे आधा पिंच यानी कि आधी चुटकी ऑरेंज फूड कलर। तो यहाँ पर वन एट टी स्पून था, उसको भी मैंने आधा लिया है। तो यहाँ पर अगर आप इसका डार्क कलर चाहते हैं तो इसमें थोड़ा सा और ऐड कर सकते हैं, पूरा एक चुटकी के करीब। तो यहाँ पर मैंने इसे डाल दिया है और इसे लगातार चलाते हुए अच्छी तरीके से पकाएंगे। तो इसको लगातार चलाना बहुत ज़रूरी है, अगर नहीं चलाएंगे तो इसमें गुठलियाँ पड़ सकती हैं। तो अगर आपके पास ज़्यादा पके हुए या बचे हुए संतरे हैं तो उन्हें फेंकिएगा बिल्कुल भी नहीं, जल्दी से उसका जूस निकालिएगा और ये हलवा तैयार कर लीजिएगा, क्योंकि बहुत ही ज़बरदस्त सा बहुत टेस्टी हलवा बनकर तैयार होता है। बच्चों को तो ये बहुत ही पसंद आने वाला है। तो बिल्कुल जेली की तरह इसका टेस्ट और टेक्सचर होता है।
तो थोड़ा खट्टा मीठा टेस्ट का ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी हलवा बनकर तैयार होता है। और अगर आपके पास बहुत सारे संतरे हैं, ख़राब होने का चांसेस है तो जल्दी से उसका जूस निकाल कर आप इसे बनाकर तैयार कर सकते हैं। तो इस हलवे में ना ही आपको मावा खोया ऐड करना है, ना ही मिल्क पाउडर ऐड करना है, ना कंडेंस मिल्क और ना ही यहाँ पर चाशनी बनाने का कोई झंझट है। तो इंस्टेंटली बन जाता है, बहुत ही कम खर्च में बनता है, कम लागत में बनेगा। और इसको बनाने में आपको बहुत ज़्यादा टाइम भी नहीं लगेगा, बहुत ही ज़्यादा ये टेस्टी उसके ऊपर से बनकर तैयार होता है। तो यहाँ पर लगातार चलाते हुए इसको पकाना है आपने। एक हाथ थक जाए तो फिर दूसरे हाथ से चलाइएगा, लेकिन कंटिन्यूअसली स्टर करते हुए पकाइएगा, वरना ये इसमें गुठलियाँ बन सकती हैं। तो यहाँ पर आपने इस हलवे को बनाने के लिए लोहे की कढ़ाई का इस्तेमाल नहीं करना है, क्योंकि लोहे की कढ़ाई में आयरन के साथ ये जो खट्टी चीज़ें होती हैं रिएक्ट करती हैं, तो खट्टी चीज़ों को कभी भी लोहे की कढ़ाई में मत बनाइएगा। तो यहाँ पर बहुत ही अच्छे से मैंने इसको चला लिया था, लगातार चलाते हुए देख लीजिए इसकी कंसिस्टेंसी थोड़ी सी ठीक होना शुरू हो गई है। तो ये गाढ़ा होने लगा है, तो मैंने यहाँ पर गैस की फ्लेम को हाई पे रखा हुआ है। तो जैसे ही गाढ़ा होने लगेगा उसके बाद हम गैस की फ्लेम को लो कर देंगे, लो टू मीडियम। तो यहाँ पर देख लीजिए किस तरीके से ठीक हो गई है इसकी कंसिस्टेंसी। तो अच्छी तरीके से ये गाढ़ा होने लगा है बिल्कुल। तो हलवे वाला टेक्सचर यहाँ पर आना स्टार्ट हो गया है। तो यहाँ पर बहुत तेज़ी के साथ हाथ चलाइएगा ताकि ये बिल्कुल भी पैन में लगने ना पाए। और इसके लिए आप हैवी बॉटम पैन लीजिएगा और साथ में थोड़ा खुला हुआ पैन लीजिएगा। तो यहाँ पर अब हमने डाल देना है इसमें घी। तो घी को हम बैचेस में डालेंगे थोड़ा थोड़ा करके। जब एक चम्मच घी मैंने यहाँ पर डाल दिया है, जब ये अच्छे से एब्जॉर्ब कर लेगा तब हम दूसरा डालेंगे। तो यहाँ पर घी डालने के बाद मैंने इसे चलाकर अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब आप देख सकते हैं कि इसमें घी को एब्जॉर्ब कर लिया है। अब हम दूसरा चम्मच डाल देंगे घी का। तो इस तरीके से करते हुए हम पकाएंगे इसको। तो यहाँ पर गाढ़ा होने के बाद मैंने इस तरीके से इसको पकाना स्टार्ट कर दिया है। तो यहाँ पर फैला हुआ पैन लीजिएगा और हैवी बॉटम लीजिएगा या फिर हैवी बॉटम कढ़ाई भी आप ले सकते हैं। तो यहाँ पर इस तरीके से लगातार चलाते हुए हमने इसको पकाना है और बीच बीच में घी डालते जाना है। जब एक घी एब्जॉर्ब कर लेगा तब हम दूसरा घी का बैच डालेंगे। तो यहाँ पर दो चम्मच घी मैंने डाल दिया है। अब इस तरीके से देखिए सारा घी इसने एब्जॉर्ब कर लिया है। तो अब हम यहाँ पर तीसरा चम्मच घी का डाल देंगे इसमें। तो यहाँ पर एक चम्मच घी मैंने और इसमें ऐड कर दिया है और अब इसे फिर से चलाएंगे। तो जैसे जैसे हम इसको पकाते जाएंगे घी के साथ ये क्रिस्टलाइज होता जाएगा, यानी तो ये जैसे जैसे पकता जाएगा ये ट्रांसपेरेंट होता जाएगा। तो यहाँ पर घी को इसने एब्जॉर्ब कर लिया है। तो फिर से हम इसमें घी डालेंगे। तो टोटल घी हम देख लेंगे यहाँ पर कितना लगेगा। तो बैचेस में हमने घी डालना है, एक साथ सारा घी नहीं डालेंगे क्योंकि ये एब्जॉर्ब नहीं कर पाता है ये हलवा। तो यहाँ पर एक चम्मच घी इसमें मैंने और ऐड कर दिया है। अब हम इसे फिर से इस तरह से पकाएंगे। तो यहाँ पर तेज़ तेज़ हाथ चलाइएगा और लगातार चलाते हुए इसको पकाइएगा। चम्मच को बिल्कुल रोकना नहीं है वरना ये लग भी सकता है नीचे। तो बहुत ही ज़्यादा ये मज़ेदार सा हलवा बनता है, बच्चों को तो ये बहुत ही पसंद आने वाला है। तो यहाँ पर इस तरीके से मैंने चला दिया है इसको और फिर से हम इसमें घी ऐड करेंगे। तो यहाँ पर जब घी एब्जॉर्ब कर लेगा एक बैच तभी हम दोबारा से इसमें ऐड करेंगे। तो यहाँ पर घी डालने के बाद इस तरीके से बराबर से चलाइएगा वरना इसमें गुठलियाँ पड़ सकती हैं और आपका हलवा अच्छे से तैयार नहीं होगा। तो बस यहाँ पर जो मेहनत लगेगी बस यहीं पर लगनी है, वरना बाकी इसमें कोई मेहनत नहीं है इस हलवे में। तो बिल्कुल चलाकर बराबर से अच्छी तरीके से मिक्स कर लिया है। हमने बाकी का घी भी ऐड कर दिया है इसमें।
तो इस तरीके से छः से सात चम्मच मैंने यहाँ पर घी ऐड करना है टोटल। तो इसको अगर वेट में मीजर करें, मैंने यहाँ पर तीन चौथाई कप घी निकाल कर रखा था, यानी कि वज़न में इसको देखें तो डेढ़ सौ ग्राम है। तो यहाँ पर मैंने इस तरीके से इसको अच्छे से मिक्स कर लिया है फिर से। तो ये हलवा इसी तरीके से तैयार किया जाता है। थोड़ा थोड़ा घी इसमें ऐड करते जाइए और इसे पकाते जाइए। तो जो bombay karachi halwa होता है वो भी इसी तरीके से बनाकर तैयार किया जाता है। तो ये हलवा तो बहुत ही टेस्टी लगने वाला है। इसमें खट्टा मीठा टेस्ट आपको मिलेगा और जेली वाला टेस्ट मिलने वाला है आपको, तो बहुत ही मज़ेदार बनता है। तो इस तरीके से देखिए इसने पैन को छोड़ना भी शुरू कर दिया है। तो यहाँ पर इसमें हम थोड़ा सा और घी ऐड करते हुए इसको पकाएंगे। तो इसका कलर भी आप देख लीजिए कितना अच्छा सा हो गया और टेक्सचर भी कितना अच्छा सा आ रहा है इसका। तो यहाँ पर अब इसने पैन को छोड़ना स्टार्ट कर दिया है। अब हम मज़ीद इसको एक से डेढ़ मिनट पकाएंगे। तो गाढ़ा होने के बाद से मैंने इसको बीस मिनट पकाया है घी डालकर। तो यहाँ पर देख लीजिए कितना अच्छा इसका टेक्सचर हो गया, बिल्कुल ट्रांसपेरेंट ये हो गया है हलवा हमारा। तो अब यहाँ पर हम इस स्टेज पर इसमें एक चम्मच घी और ऐड कर देंगे और इसे फिर से हम इसको पकाएंगे जब तक ये बहुत ही अच्छे से ट्रांसपेरेंट हो जाए और पूरी तरीके से पैन को छोड़ दे। तो यहाँ पर इसको डालने के बाद हमने अच्छी तरीके से इसको मिक्स करना है और लगातार चलाते हुए पकाना है। तो दोनों हाथ इस्तेमाल करिए, मगर अच्छे से इसको लगातार चलाते हुए पकाइए। बहुत ही आसानी के साथ ये हलवा बन जाता है, हर कोई इसे बहुत आसानी के साथ बना सकता है। तो पहली बार में ही बिना फेल हुए आप इसे बहुत ही आसानी के साथ बना सकते हैं, बिल्कुल भी मुश्किल नहीं है इसको बनाना, बिल्कुल टफ नहीं है। तो यहाँ पर इस तरीके से मैंने इसे बना लिया था। तो अभी इसमें मज़ीद दो से तीन चम्मच घी और लगने वाला है। तो यहाँ पर ये अच्छे से सेट होने लगा है। अब हम इसमें एक चम्मच घी और ऐड कर देंगे और इसे पका लेंगे। तो टोटल तीन चौथाई कप जो घी लिया था मैंने यहाँ पर डेढ़ सौ ग्राम, वो सारा का सारा इसमें लग जाएगा। तो यहाँ पर इस हलवे को घी में ही पकाना होता है, जिससे कि इसमें बहुत ही अच्छी शाइन आती है, बिल्कुल ट्रांसपेरेंट ये बनकर तैयार होता है और बहुत ही अमेजिंग इसका टेस्ट निकल कर आता है। तो यहाँ पर अच्छी तरीके से मैंने ये अलग घी भी डाल के पका लिया है, तो अच्छी तरीके से इसने एब्जॉर्ब कर लिया है। अब हम इसमें एक चम्मच घी और ऐड कर देंगे। तो इस तरीके से थोड़ा थोड़ा करके घी डालते जाइए और इसको पकाते जाइए। तो इस हलवे को बनाने का बस यही एक मेन मेथड है। तो आप इस तरीके से जब बनाएंगे तो बहुत ही शानदार आपका हलवा बनकर तैयार होगा और बिल्कुल परफेक्ट आपका पहली बार में ही अच्छा सा बनकर तैयार हो जाएगा। तो यहाँ पर देख लीजिए कितने अच्छे से ये बन गया है। तो बच्चों, बड़ों, बूढ़ों सभी को बहुत पसंद आएगा और बच्चों को तो खास तौर से बहुत ही पसंद आने वाला है ये हलवा। बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग सा टेस्ट होता है इसका, बहुत मज़े का लगता है ये और जेली की तरह लगता है। तो यहाँ पर एक और चम्मच मैंने घी इसमें ऐड कर दिया है। अब हम इसे भी पका लेंगे अच्छी तरीके से और पैन को भी इसने अच्छे से छोड़ दिया है। तो बस ये लास्ट स्टेज है इसकी बिल्कुल। तो बहुत ही अच्छे से बिल्कुल इसमें शाइन भी आ गई है और जो यहाँ पर इसने पैन भी अच्छे से छोड़ दिया है, टेक्सचर इसका बिल्कुल हलवे वाला हो गया है, जो ट्रांसपेरेंट टेक्सचर हमें चाहिए था। तो यहाँ पर बिल्कुल वैसा ही लुकिंग इसकी हो गई है। तो बिल्कुल जेली वाला इसका टेक्सचर देखने में लगने लगा है ना, और कलर भी इसका कितना अच्छा लग रहा है, बिल्कुल ट्रांसपेरेंट आपको देखने में ही लग रहा होगा और यमी कितना लग रहा है ना देखने में ही। तो खाने में बहुत ही शानदार ये बनकर तैयार होगा। तो यहाँ पर पैन बिल्कुल इसने अच्छी तरीके से छोड़ दिया है। तो अब हम इस स्टेज पर इसको जमा लेंगे।
तो गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे और अब हमने यहाँ पर एक कंटेनर लिया है, इसमें थोड़ा सा घी या ऑयल डालकर इसको पहले अच्छे से ग्रीस कर लीजिएगा। तो ग्रीसिंग ब्रश की हेल्प से अच्छी तरीके से मैंने इसको चारों तरफ से और इसके बॉटम को अच्छे से ग्रीस कर लिया है। तो अब यहाँ पर मैंने फाइन चॉप किए हुए बादाम यानी कि बिल्कुल कतरन जो बादाम की होती है वो मैंने यहाँ पर इस पर स्प्रेड कर दी है नीचे। और इसी के साथ अब हम इसके ऊपर जो हलवा हमने तैयार करके रखा है उसको डाल देंगे, पूरा फैला देंगे अच्छे से। तो देख लीजिए बिल्कुल जेली की तरह ये लग रहा है ना, कितना अच्छा इसका टेक्सचर है और पैन भी इसने बिल्कुल छोड़ दिया है। तो यहाँ पर अच्छी तरीके से स्प्रेड करेंगे और इस तरीके से स्पैचुला या स्पून से इसको बराबर कर लेंगे। और फिर उसके बाद जो हमने यहाँ पर बादाम की कतरन ली थी यानी कि जो चॉप किए हुए बादाम लिए थे उन्हें भी ऊपर से स्प्रेड कर देंगे अच्छे से, ताकि ये दोनों साइड पे अच्छे से हो जाए। तो बहुत ही अच्छा इसका टेस्ट आया है, बहुत ही ज़बरदस्त ये बनकर तैयार हुआ है। साथ में देखने में भी इतना ही टेम्पटिंग लग रहा है, खाने में कहीं ज़्यादा डिलीशियस है। तो इसको अच्छे से हम सेट कर लेंगे इस तरीके से और इसके बाद इसको ठंडा होने देंगे। तो थोड़ा सा ठंडा हो जाएगा, उसके बाद हम इसकी कटिंग करेंगे। तो यहाँ पर स्पून से इसको हल्के से प्रेस कर देंगे ताकि ये अच्छे से इसमें फिक्स हो जाए। और इसके बाद हम इसको ठंडा होने के लिए रख देंगे। तो पाँच से दस मिनट के लिए मैंने इसको ठंडा होने के लिए रख दिया है। और पाँच से दस मिनट के बाद जब ये थोड़ा सा हल्का सा गर्म होगा तभी हम इसको इसकी कटिंग कर लेंगे। तो यहाँ पर ये अच्छे से सेट हो चुका है। तो आप देख लीजिए कितने अच्छे से ठंडा होने के बाद ये सेट हो गया है। तो अब यहाँ पर हम इसको एक सर्विंग प्लेट में निकाल लेंगे और इसके बाद हम इसकी कटिंग करेंगे। चाहे तो आप इसी में ही इसको काट सकते हैं या फिर अलग निकाल कर इस तरीके से मैंने एक प्लेट ली थी और इसको इस तरह से इस पर रखा है और इसको उल्टा कर देंगे ताकि ये सारा इसमें ट्रांसफ़र हो जाए अच्छे से। तो यहाँ पर देख लीजिए कितनी आसानी के साथ ये निकल आया है। अब हम इसको काट लेंगे पीसेस। तो यहाँ पर मैं इसको हलवे के यानी कि बर्फ़ी के पीसेस में कट करूँगी। तो चौकोर पीसेस मैं यहाँ पर कट कर रही हूँ। तो ये देखिए, आप देख सकते हैं बिल्कुल स्मूथ, कितना ज़बरदस्त सा, बिल्कुल जेली जैसा ये हमारा हलवा बनकर तैयार हुआ है और खाने में कहीं ज़्यादा मज़ेदार है। और काटने में देख लीजिए आपको पता चल रहा होगा बिल्कुल मक्खन जैसा स्मूथ ये बनकर तैयार हुआ है। तो इस तरीके से मैंने इसके पीसेस कट कर लिए हैं हॉरिजॉन्टल वे में और अब हम इस तरीके से वर्टिकल भी इसको कट कर लेंगे। तो बहुत ही ज़बरदस्त इसके पीसेस निकल कर आते हैं। तो आप देख लीजिए कितनी आसानी से ये कटा जा रहा है और बिल्कुल भी चिपक नहीं रहा है, कितना स्मूथ है। तो यहाँ पर देख लीजिए बहुत ही ज़बरदस्त सा हमारा Orange halwa बनकर तैयार हो गया है। तो ये देखिए इसका टेक्सचर और इसकी जो थिकनेस है बिल्कुल परफेक्ट है। तो देखने में कितना ज़्यादा टेम्पटिंग लग रहा है ना, कितना स्मूथ है और कितना मक्खन जैसा मलाईदार मज़ेदार लग रहा है। बिल्कुल रॉयल टेस्ट है इसका, बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार सा लगता है। तो देख लीजिए इसको मैं खोल कर दिखाती हूँ कट करके इस तरीके से भी इससे। तो अंदर तक ये बिल्कुल बहुत अच्छे से बना है, कहीं पे कोई गुठलियाँ नहीं बनी है, कोई लम्स नहीं आए हैं। तो बहुत ही मज़ेदार बना और ये देख लीजिए बिल्कुल जेली जैसा ये आपको लग रहा होगा देखने में, खाने में भी बहुत मज़ेदार है। तो चलिए इसकी सर्विंग कर लेते हैं।
और ये देखिए कितना ज़्यादा ये सॉफ्ट बनकर तैयार हुआ है, कितना मज़ेदार सा देखिए कितना सॉफ्ट है और बिल्कुल कम खर्च में ये बनकर तैयार हो जाता है, कम लागत लगेगी और बहुत ही कम टाइम में आप इसे घर पर बहुत ही आसानी के साथ बनाकर तैयार कर सकते हैं। तो एक बार इस रेसिपी ज़रूर से ट्राई करिएगा और अगर रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक करिएगा और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिए। सब्सक्राइब बिल्कुल फ्री में होता है। अगर आप सब्सक्राइब कर लेंगे तो मेरी सारी लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलेगी। और अपने फैमिली और फ्रेंड्स में इस रेसिपी को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए और कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर बताइएगा कि आपकी ये रेसिपी कैसी बनकर तैयार हुई और आपको ये रेसिपी कैसी लगी। तो मिलते हैं ऐसी ही किसी नई रेसिपी के साथ, तब तक अपना ढेर सारा ख्याल रखिएगा।